आज का लेसन है हाना फ्रॉम मोंटाना। ये थोड़ा आ, अलग टाइप का थोड़ा सा लेसन है, तो चलिए देख लेते हैं। पहले मैं लेसन आप लोगों को प्ले करके दिखाता हूँ कि कैसे इसको प्ले करना है। उसके बाद आप लोग इसको घर में प्रैक्टिस करेंगे और इसका पार्ट बाय पार्ट मैं आ, आप लोगों को दिखा दूंगा कि कैसे इसको प्ले करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये लेसन है थ्री फोर काउंट का, और यहाँ पे आप जैसे देख देखें कि मैंने कैसे इसको प्ले किया, आ, कभी राइट हैंड कभी लेफ्ट हैंड को लेके। तो ये कैसे मैंने किया ये मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। तो पहले चलिए इसका राइट हैंड देख लेता हूँ। तो देखिए इस जो लेसन है इसमें आप लोगों को सी से लेके जी तक प्ले करना है, इसीलिए इसमें थोड़ा सा इजी हो जाता है लेसन कि आप लोगों को सी से जी तक प्ले करना है, एक्स्ट्रा नोट्स कोई भी नहीं लेना है, और लेफ्ट हैंड में भी सी से जी तक ही प्ले करना है। तो देखते हैं इसका राइट हैंड पहले। राइट हैंड पहले है, पहला बार क्रॉचेट नोट है one and two and three and, one and two and three and. Note था ई जी जी, फिर फिर क्रॉचेट नोट है one and two and three and, note है जी एफ ई। उसके बाद एक वो क्रॉचेट नोट है और एक मिनिम्स नोट है। तो मिनिम्स नोट को मैंने पहले ही बता चुका हूँ आपको कि दो काउंट इसको करना है और क्रॉचेट नोट को एक काउंट करना है। One and two and three and, ठीक है। अभी इसका नीचे जो एक दागी आपको दिख रहा है ऐसे you type का, उसको हम लोग कहते हैं टाई। टाई का मतलब है कि अगर दोनों दो गो बार में सेम नोट रहे और दोनों का बीच में एक टाई रहे तो पहला नोट तो प्ले होगा, लेकिन सेकंड जो नोट है वो प्ले नहीं होगा बट काउंट होगा। ठीक है, तो इसको ऐसे मैं प्ले करता हूँ, one and two and three and one and two and three and. तो ये प्ले नहीं हुआ लेकिन काउंट हुआ। लेफ्ट हैंड में ऐसा कुछ नहीं है तो लेफ्ट हैंड काउंट होगा। अभी इसको देखते हैं, D one and F F two and three and, फिर one and two and three and F E D one and two and three and, फिर E C one and two and three and one and two and three and. तो देखिए यहाँ पे जैसे टाई है तो हम लोग इस नोट को प्ले नहीं किया हूँ, लेकिन इस नोट को हम, मैंने प्ले किया हूँ। तो इसका मिनिमम नोट है दो काउंट हम लोग छोड़ेंगे और इस, इसको हम लोग प्ले करेंगे। जैसे इसको मैं इसको और एक बार मैं प्ले करता हूँ, one and two and three and one and two and three and. अभी इस बार को देखेंगे, one and two and three and E G G, फिर वन एंड टू एंड। अभी जो ये साइन है इस साइन को कहते हैं रेस्ट साइन। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही पहला जो क्लास है उसमें मैंने बताया था कि रेस्ट साइन को आ, कैसे प्ले करना है। एक्चुअली उसको प्ले कुछ नहीं करना है, उसको आपको साइलेंट रखना है, बट काउंट होगा, उसको रेस्ट कहते हैं। जैसे हम लोग रेस्ट करना कैसे करते हैं, किसे कहते हैं, जैसे हम लोग कोई काम कर रहे हैं तो हम लोग बोलते हैं ना कि हम लोग रेस्ट कर रहे हैं, हम अभी रेस्ट कर रहे हैं, तो मतलब हम लोग कोई काम नहीं करते। लेकिन जो टाइम जो होता है हम लोग का, जो डेली का जो टाइम है, जैसे घड़ी के हिसाब से दस का बाद ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह, एक दो तीन चार, ऐसे जो जा रहा है वो टाइम लेकिन चलते रहता है। लेकिन उस समय हम लोग कोई काम नहीं करते, उस समय हम लोग रेस्ट करते हैं। तो यही है वो रेस्ट साइन। ये है एक काउंट का रेस्ट। तो यहाँ पे हम लोग दो काउंट करेंगे जी नोट को, one and two and three and. Three and में हम लोग कुछ नहीं प्ले करेंगे। ओके, अभी इस नोट को देखते हैं, इस बार को। इस बार में जो है ये है आपका दो काउंट का रेस्ट, यानी इसको कुछ नहीं प्ले करना है। तो हम लोग यहाँ पे कुछ नहीं प्ले करेंगे, खाली काउंट करेंगे, one and two and three and. तो यहाँ पे तीन नोट है इसलिए हम लोग इसको थ्री काउंट किया, लेकिन ये रेस्ट है दो काउंट का। तो यहाँ पे और एक काउंट होना चाहिए था, शायद कोई प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है इसका, इसीलिए यहाँ पे और एक काउंट नहीं दिया है। तो हम लोग नेक्स्ट बार में जाएंगे, नेक्स्ट बार में फिर सेम एक काउंट एक काउंट का रेस्ट है, फिर थर्ड काउंट में ये आएगा। तो one and two and three and, फिर इसको प्ले करेंगे G G G, one and two and three and, फिर crotchet note G, one and. तो अभी हम लोग इस बार में जाएंगे। इस बार में जो है फिर क्रॉचेट नोट है वन एंड। अभी ये जो नोट है इसको हम लोग कहते हैं क्वेवर नोट। क्वेवर नोट क्या होता है कि पहला जो क्लास में मैंने आप लोगों को जैसे बताया था, मैं और एक बार फिर से आप लोगों को बताता हूँ कि क्वेवर नोट क्या होता है। क्वेवर नोट है हाफ काउंट का नोट। यहाँ पे कोई भी क्वेवर नोट हाफ काउंट का होता है। जैसे हम लोग वन और एंड काउंट करते हैं तो वन और एंड में वन होगा एक क्वेवर नोट, एंड होगा दूसरा क्वेवर नोट, तो दो गो क्वेवर नोट मिलकर हम लोग वन और एंड यानी कंप्लीट एक काउंट हम लोग पूरा करते हैं। तो यहाँ पे प्ले करेंगे, ये था वन एंड, वन एंड, फिर ये होगा टू एंड, टू एंड। तो देखा आप लोगों ने कि इसको मैंने दो बार प्ले किया, क्वेवर नोट एक वन में फिर एंड में, एफ नोट है, फिर इसको एक काउंट थ्री एंड, फिर इसको प्ले करेंगे one and two and three and, और ये जो है इसके तरह ये जो है इसको हम लोग कुछ नहीं प्ले करेंगे, one and two and three and. अभी हम लोग देखेंगे इसका लेफ्ट हैंड। लेफ्ट हैंड में आप देख सकते हैं यहाँ पे सब नोट जो है कुछ नोट को छोड़ा के ये क्रॉचेट नोट है, ये है आपका मिनिम्स नोट। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे है आपका थ्री फोर काउंट, लेकिन यहाँ पे नोट दिया गया मिनिम्स नोट, तो इसको हम लोग थ्री काउंट में कैसे करें। उसके लिए यहाँ पे देखिए एक डॉट बना हुआ है, हर एक जो सिंगल मिनिम्स नोट जो दिया गया हर एक बार में उसका बगल में देखिए एक डॉट नोट दिया गया। तो चलिए इस डॉट नोट के बारे में पहले हम लोग जान लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसका लेफ्ट हैंड को देखेंगे। तो चलिए अभी हम लोग डॉट के बारे में जानते हैं कि डॉट क्या होता है। तो देखिए मैं बहुत सिंपल तरीक़ा से आप लोगों को मैं बता रहा हूँ कि कैसे डॉट होता है। इसको बहुत ध्यान से समझिएगा, अगर आप इसको ध्यान से नहीं समझते तो कोई भी डॉट वाला जो नोटेशन होगा वो लेकिन आप नहीं कंप्लीट कर पाएंगे। तो उसके लिए आप लोगों को पहले ये डॉट को समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए पहले डॉट को हम लोग देख लेते हैं कि डॉट कैसे काम करता है। मान लीजिए एक यहाँ पे नोट है सेमी ब्रेव, ठीक है, सेमी ब्रेव, ओके। अभी इसका बगल में एक मैं डॉट बैठा दूंगा। तो सेमी ब्रेव का काउंट कितना होता है, फोर काउंट।
ओके, अभी इसको समझने के लिए मैं और क्लियर करता हूँ चीज़ों को। जैसे मान लीजिए आपके पास चार लड्डू है, फोर काउंट यानी चार लड्डू है। ओके, अभी क्या करेंगे, आपके पास मैं एक डॉट मैंने बैठा दिया हूँ, तो अभी आपके पास फिर कितना लड्डू हो गया है। तो ये जो है चार लड्डू आपके पास था, एक डॉट बगल में मैंने बैठा दिया, तो डॉट क्या करेगा, आपसे हाफ यानी दो लड्डू ये ले लेगा। ठीक है, इसको मैं और एक बार रिपीट करता हूँ। मान लीजिए आपके पास चार गो लड्डू है, ओके, और इस आपके बगल में एक मैंने डॉट को बैठा दिया, तो डॉट क्या करेगा, ये चार में से दो लड्डू आपका ले लेगा। तो फिर आपका पास कितना लड्डू बचा? तो ये जो है हम लोग को मालूम है कि अगर चार में से दो निकल जाता है तो दो ही बचता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा अलग होता है। यहाँ पे क्या होता है कि डॉट क्या करेगा, आपसे तो दो लेगा लेकिन आपका कोई लड्डू कमेगा नहीं, ठीक है, कोई घटेगा नहीं, कुछ माइनस नहीं होगा। तो क्या होगा, आपके पास फोर लड्डू है और ये क्या होगा, ये प्लस हो जाएगा और ये जो दो को लड्डू जो लिया रहा वो इसके साथ ऐड हो जाएगा, तो आपका टोटल लड्डू कितना बन जाएगा, सिक्स। ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया। आपके पास चार गो लड्डू है, आपके बगल में अगर एक डॉट बैठ जाता है तो वो आपका हाफ जो लड्डू होगा वो ले लेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, प्लस करेंगे, कोई माइनस यहाँ पे होगा नहीं। तो चार लड्डू प्लस डॉट जो लिया है दो लड्डू, वो मिला के टोटल छः लड्डू आपके पास बन जाएगा। चलो और एक देखते हैं। मान लीजिए आपके पास एक मिनिम्स नोट है। मिनिम्स नोट मतलब क्या होता है, जो मैंने पहले लेसन में आपको बताया था। मिनिम्स मतलब होता है दो काउंट, इसको हम लोग हाफ नोट भी हम लोग बोलते हैं। तो इसके बगल में अगर हम लोग का एक डॉट बैठा दूं तो फिर क्या होता है, देखिए अब इसको भी इसी हिसाब से लेते हैं। मान लीजिए आपके पास दो काउंट यानी दो लड्डू है, ओके। अब ये डॉट क्या करेगा, आप में से आपका पास से हाफ लड्डू ले लेगा, यानी कितना लेगा, ये लेगा एक लड्डू लेगा।
ठीक है, समझ में आ गया एक चीज़? ओके, अभी हम लोग जो काउंट करेंगे तो ये नोट का जो दो को काउंट है, एक दो यानी दो लड्डू प्लस ये एक हाफ लड्डू आपका ले ले रहा, टोटल कितना होगा आपका पास? थ्री लड्डू। देखिए चीज़ तो बहुत ही आसान है। अगर हम लोग काउंट के हिसाब से जाते हैं तो क्या बनता है, मान लीजिए और थोड़ा डिफ़िकल्ट में आते हैं कि यही अभी मैं जो दिखाने जा रहा हूँ वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, जो पहला पहला जो प्ले करता है। मान लीजिए मेरा पास एक क्रॉचेट नोट है, ठीक है, ये एक क्रॉचेट नोट है, इसका काउंट है, ये क्रॉचेट नोट है, इसका काउंट है वन काउंट। ओके, अभी इसका बगल में मैं डॉट बैठा दिया, तो अब काउंट के हिसाब से देखते हैं क्रॉचेट नोट क्या करेगा, क्रॉचेट नोट वन एंड ये काउंट करेगा। जो हम लोग का पहले जो काउंट सिस्टम जो आप लोगों को मैंने बताया था कि काउंट होता है one and two and three and four and. अब ये चार जो काउंट है इसको भी हम लोग तोड़ सकते हैं। वो कैसे करेंगे वो हम लोग बाद का जो नेक्स्ट जो हम लोग का लेसन जो आएगा, जैसे जैसे डिफ़िकल्ट होते जाएगा हम लोग इस इसके बारे में थोड़ा आ, बात करेंगे कि कैसे होता है फोर काउंट। बहुत टाइम क्या होता है कि आ, बहुत डिफ़िकल्ट नोट होता होता है कि काउंट करना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, तो हम लोग उस बारे में भी देखेंगे कि कैसे आप कोई भी डिफ़िकल्ट काउंट हो आपको आप कैसे उसको आसानी से काउंट को कर सकते हैं। और ये जो लेसन है ये अगर आप काउंट सिस्टम सीख जाते हैं तो आप कुछ भी प्ले कीजिए, गिटार, ड्रम्स, कुछ भी, ठीक है, तो आपको बहुत हेल्प करेगा। कभी आप टाइमिंग का वजह से आपको कभी तकलीफ़ नहीं होगा या समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कि कैसे हो रहा, क्यों हो रहा, कौन टाइमिंग गया। बहुत जन फंस जाता है कि ऑफ नोट हो रहा बहुत डिफ़िकल्ट है, या ऑन नोट हो रहा, या ऑफ नोट कैसे घुस गया, तो ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। म्यूज़िक जो है डिफ़िकल्ट भी है लेकिन बहुत आसान भी है, ठीक है। तो ये बात को आप लोगों को समझना पड़ेगा कि म्यूज़िक जो है वो डिफ़िकल्ट भी है और आसान भी है। म्यूज़िक है एक टोटल मैथ, जितना अच्छा आप मैथ को सॉल्व कर पाएंगे उतना अच्छा आप म्यूज़िक को सीख पाएंगे। ये मेरा नज़रिया मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। हो सकता है दूसरा कोई दूसरा हिसाब से ले, लेकिन मेरा हिसाब से जो है म्यूज़िक एक मैथ है, वो आ, बहुत इजी होता है, खाली इसको समझना पड़ता है आपको और कोई बात नहीं है, ठीक है। ओके, तो जहाँ पे हम लोग थे ये है क्रॉचेट नोट, एक काउंट का वन एड। तो अभी डॉट क्या करेगा, इसमें से हाफ काउंट ले लेगा। तो हाफ काउंट कितना होता है, जैसे एक रुपया का हाफ होता है पचास पैसा, ठीक है। अब दो काउंट का हाफ हो गया एक काउंट, अब इसका हाफ कितना होगा, एक काउंट का हाफ हाफ काउंट ही होगा। तो इसका काउंट हम लोग करेंगे। देखिए कोई भी अगर हम लोग नोट्स लेते हैं एक काउंट का, तो हम लोग को वन प्लस एंड इसको हम लोग को कंप्लीट करने पड़ता है। ये मिला के हम लोग को होगा वन काउंट।
अगर इसमें से कोई भी, अगर ये या ये अगर हम लोग काट देते हैं तो ये एक काउंट कंप्लीट नहीं होगा। तो आपको इसको अच्छा से समझना है। एक काउंट कंप्लीट होता तभी जब आपका वन और एंड कंप्लीट होता है। क्लियर हो गया? ओके। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हाफ काउंट बोला है तो हम लोग कोई एक हाफ काउंट हम लोग ले लेंगे। वन एंड प्लस इसका हाफ कितना होगा, फिर टू, नेक्स्ट में आ जाएगा, टू में आ जाएंगे। देखिए वन एंड अब टू में आएंगे, ठीक है, क्योंकि हाफ ले रहा हम लोग को काउंट को तो बढ़ाना होगा। तो अब टोटल काउंट कितना होगा, वन एंड टू, ये हो गया आपका काउंट। अभी इसको मैंने हम अगर हम लोग इसको दो काउंट अगर करना चाहते हैं, कंप्लीट दो काउंट, ये तो हो गया डेढ़ काउंट हो गया। अभी दो काउंट करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए डेढ़ काउंट इसलिए होगा कि यहाँ पे कोई एंड नहीं है, इसलिए डेढ़ काउंट हो गया, वन एंड हाफ, ठीक है। अभी दो काउंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोग को एक क्रॉचेट नोट लेके डॉट बैठा के और एक बगल में और एक नोट क्वेवर का लेने पड़ेगा। अब क्वेवर नोट जो है पहले आप लोगों को मैंने बता चुका हूँ, ये खाली एंड और वन, ये जो है ये काउंट ही लेता है, यानी हाफ काउंट ही लेता है। ऐसे ना यहाँ पे वन एंड टू एंड, तो ये या तो वन में बजेगा या तो एंड में बजेगा, वो डिपेंड करता है कि किस हिसाब से नोट्स को वहाँ पे, नोट को वहाँ पे बैठाया गया है। ओके, तो इसमें कोई घबराने वाला कोई बात नहीं है, बहुत ईजी है। तो अभी इसको अगला हम लोग करते हैं तो देखिए क्या बनेगा। इसका हो गया हम लोग का वन एंड टू, ये हो गया इसका जो क्रॉचेट जो नोट है उसका। अब इसका जो है खाली क्या बनेगा, एंड, तो हम लोग का हो गया दो काउंट। ओके, तो ये है डॉट का पूरा सिस्टम, कैसे आप लोगों को डॉट को समझना है। ये बात आप लोगों को समझ में आ गया। तो चलिए हम लोग फिर लेसन में चलते हैं। तो जैसे आप लोगों ने देखा कि डॉट नोट क्या होता है, तो चलिए इसको हम लोग प्ले करते हैं। One and two and three and C note, फिर E note, one and two and three and G, one and two and three and one and two and three and, फिर G note, one and two and three and, फिर one and two and three and, फिर C note, minims note, one and two and crotchet, three and one and two and three and, फिर one and two and three and. अभी दो काउंट का रेस्ट है तो हम लोग काउंट करेंगे वन एंड टू एंड और थ्री काउंट में इसको प्ले करेंगे, one and two and three and, फिर crotchet note, one and two and three and one and two and three and rest. फिर one and two and three and one and two and three and one and two and three and one and two and three and. तो ऐसे आप लोगों को इसको लेसन को प्ले करना है। लेसन प्ले करने से पहले आप लोगों को पहले टेंपो सेट करना पड़ेगा। मिनिमम थर्टी फाइव या फोर्टी आप सेट कर सकते हैं। बहुत ही आस्ते आस्ते प्ले करना पड़ेगा लेसन को, कोई भी लेसन हो उसको। अम, पहले आप लोगों को राइट हैंड कंप्लीट करना है, उसके बाद लेफ्ट हैंड कंप्लीट करना है। अ, बहुत जन क्या करता है कि दोनों हाथ एक साथ करने लग जाता है, फिर एक हफ्ता दो हफ्ता पार हो जाता है, बोलता है कि सर मेरा लेसन कंप्लीट नहीं हुआ। फिर मैं देखता हूँ कि प्रॉब्लम क्या था, कि प्रॉब्लम वो था कि वो, अ, अ, दोनों हाथ से एक साथ में प्ले करने की कोशिश, कोशिश कर रहा है, तो ऑब्वियसली लेसन कंप्लीट होगा नहीं। इस जो लेसन है ये लेसन को आप लोगों को अच्छा से प्रैक्टिस करना है। अम, ध्यान में रखना है कि हर एक नोट, नोट जो है, हर एक नोट आपका सही गिरे, इस बात का आपका ध्यान में रखना है। और piano में जो सीटिंग पोजीशन है वो आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए आज का लेसन यहाँ पे ख़त्म करते हैं। आप लोग सभी अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।